नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर युवराज अरोड़ा मोंगा है। मैं consultant physician and diabetologist doctor Monga Mediclinic में प्रैक्टिस करता हूँ और आज मैं कोरोना वायरस के ऊपर चर्चा करूँगा चार पाँच मिनट के लिए। जैसे कि आप जानते हैं, दिसंबर 2019 से corona virus China Wuhan city से उत्पन्न हुआ है, जो कि आज 12 मार्च तक लगभग 120 देशों में फैल चुका है। तो ये एक आरएनए वायरस है जो कि समझा जाता है जानवरों से इंसान के अंदर ट्रांसमिट हुआ है और ये बहुत ही ईजीली ट्रांसमिट हो जाता है एक कोरोना वायरस का जो पेशेंट होता है दूसरे इंसानों में। तो इसका जो ट्रांसमिशन है वो ड्रॉपलेट से होता है। जैसे मैं बात कर रहा हूँ तो मेरे मुंह से लाखों करोड़ों थूक के छोटे-छोटे कण निकलते हैं, तो ये वायरस उन कणों में ज़िंदा रहता है और हवा में दो मीटर की या छः फुट की दूरी तक दूसरे इंसान तक ये ट्रांसमिट हो सकता है, मुंह से, नाक से और आँख के ज़रिए। तो इसका एक बचाव का तरीका है कि हमें कम से कम तीन से छः फुट की दूरी बनाए रखनी है। जिन इंसानों में यहाँ पे यहाँ पे हमें डर है कि ये ये जो वायरस है प्रेजेंट हो सकता है थिकली पॉपुलेटेड एरियाज़ में, सिनेमा हॉल्स में, जहाँ पे गैदरिंग्स हो रही हैं। इसलिए सरकार ने पूरे वर्ल्ड में डिफरेंट डिफरेंट सरकारों ने आ, स्कूल कॉलेज बंद कर दिए हैं। Japan, Korea, China, Thailand, Vietnam, India में स्कूल बंद कर दिए गए हैं, इसलिए जाके लोग इकट्ठे ना हों। इसी तरह काफ़ी सरकारों ने, प्राइवेट कंपनीज़ ने वर्क फ्रॉम होम के लिए सारे अपने एम्प्लॉयज़ को बोला है लोग इकट्ठे ना हों, क्योंकि ये वायरस एक दूसरे से फैलता है। दूसरा सबसे बड़ा कारण है इसका फैलने का कि जो थूक है या जो आपकी जो ड्रॉपलेट्स हैं, जिस पेशेंट को वो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है, वो जब वो बोलेगा तो दूसरी इम जो न, जो आसपास की जो चीज़ें हैं, जैसे कि टेबल, कुर्सियाँ, हैंडल, ग्लास सरफेसेस, बर्तन, मोबाइल, जिस चीज़ को हम पकड़ेंगे या छुएंगे वहाँ पे वो फैल सकता है। तो कोरोना वायरस आम जगहों पर या फर्श सरफेसेस पे थ्री टू सेवन डेज़ ज़िंदा रह सकता है, तो इसलिए फैलने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो ये दो बहुत बड़े कारण हैं, मुंह से, ड्रॉपलेट से और सरफेसेस से इसका फैलना। तो बचाव के लिए क्या करना चाहिए? बचाव के लिए सबसे पहले तो दूर रहें, तीन से छः फुट की दूरी बनाए रखें। दूसरा, हाथों को साबुन से दिन से धोइए, दिन में पाँच बार, दस बार, बीस बार। अगर तो इन्फेक्टेड एरियाज़ हैं जहाँ पे बहुत फैल रहा है तो वहाँ पे तो धो बार बार धोना चाहिए। दूसरा, सैनिटाइज़ कीजिए, सैनिटाइज़र, अल्कोहल बेस्ड सैनिट जो सैनिटाइज़र्स हैं उनके अंदर पाँच से दस एम एल की मात्रा लेके हाथों को ऐसे रब कीजिए एक तीस सेकंड से एक मिनट के लिए, उंगलियों के बीच में इस तरह से। हमें कम से कम पाँच से दस एम एल सैनिटाइज़र लेना चाहिए और हाथ साफ़ करने चाहिए। और किसी भी चीज़ को छुएं तो हाथ साफ़ कीजिए, अवॉइड कीजिए छूना। कोई भी व्यक्ति छींक रहा है, खांस रहा है तो उसको खांसना है तो इस तरह से खांसिए, अपनी बाजू के अंदर, स्लीव्स के अंदर, कपड़े के अंदर, बाहर नहीं। ये भी तरीका गलत है, ये गलत है, ऐसे नहीं करना, क्योंकि ड्रॉपलेट आपके हाथ में लग जाएंगे, अगर किसी को छुओगे वहां चला जाएगा। फिर मास्क का रोल, मास्क का रोल जो डब्ल्यू एच ओ की रिकमेंडेशंस हैं, आम आदमी में इतना रोल नहीं है, क्योंकि मास्क को लगाने से हम उसको ज़्यादा ऊपर नीचे एडजस्ट करते हैं, ज़्यादा छूते हैं, उससे और ज़्यादा संभावना फैलने की। मास्क का रोल है जिस इंसान को खांसी जुकाम है उसको डालना चाहिए ताकि वो दूसरे लोगों को ट्रांसमिट ना करे। हाँ, हाई रिस्क एरियाज़ में जो अस्पतालों में काम कर रहे हैं, जो पेशेंट से डील कर रहे हैं, हमें जहाँ पे सस्पिशन है, फैमिली में सस्पिशन है, तो वहाँ पे जो आसपास के लोग हैं उनको तो मास्क डालना ज़रूरी है और डालना चाहिए। कौन सा मास्क, ये भी एक ज़रूरी क्वेश्चन है। N ninety five, N ninety nine डालना ज़रूरी नहीं है, ये काफ़ी बड़ा वायरस है, तो नॉर्मल सर्जिकल मास्क जिसकी दो या तीन लेयर्स हों, वाला मास्क भी डाला जा सकता है। तो ये बात मैं बताना चाह रहा था आपको कोरोना वायरस से बचाव के बारे में। और इसके जो और कुछ इसके अंदर जो कुछ लोगों में मिथ्स या वहम है वो मैं बताना चाहूँगा कि कोरोना वायरस जो है वो जानवरों से तो नहीं हो जाएगा, घर के पालतू जानवरों से, कुत्ते बिल्ली से, वो गलत है। चिकन फिश खाने से ये हो जाएगा, वो गलत है। जो भी खाना पका हुआ है और आग लगी हुई है उससे ये नहीं होगा। अभी तक जो आम जो जैसे हम भारतीय लोग हैं, हमारे भारतीय में जब हम खाना खाते हैं, कोई अंडा मच्छी खा रहे हैं, उसको पका के खा रहे हैं, उबाल के खा रहे हैं, उससे आपको नहीं होगा। और कोई ख़ास खुराक जो इससे बचा ले ऐसा भी कुछ नहीं है। नॉर्मल डाइट खाइए और कोई भी ऐसी स्पेशल डाइट नहीं है जो कोरोना वायरस से बचाए। बचाव तो सिर्फ अपने हाथ सफाई करने में और अवॉइडेंस में है, ज़्यादा लोग इकट्ठे ना हो उसमें है। कोई स्पेशल दवाई, कोई नई दवाई जो उसको बचा ले ऐसा नहीं है। अभी कोई वैक्सीन नहीं बनी है।
और काफ़ी साइंटिस्ट लगे हुए हैं कि इसके लिए वैक्सीन बन जाए, इसको आने में भी टाइम लगेगा। अभी 12 मार्च को डब्ल्यू एच ओ ने इसको पैंडेमिक घोषित कर दिया है। घबराने वाली सिचुएशन नहीं है, बट फिर भी ये ना फैले तो बढ़िया है। काफ़ी देश, अब चाइना में इसका जो प्रकोप है वो कम हो गया है क्योंकि उन्होंने इसको लोगों को क्वारंटाइन किया है, सिटीज़ को सील किया है। भारत सरकार ने भी बाहर पूरे वर्ल्ड से बाहर के लोगों के वीज़ा कैंसिल कर दिए हैं फॉरेनर्स के। सिनेमा हॉल दिल्ली में बंद कर दिए गए हैं, स्कूल बंद कर दिए गए हैं, लोग इकट्ठे ना हो। तो हम सही दिशा में चल रहे हैं, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी व्यक्ति को कोई ज़ुकाम, नज़ला और छींके आए, बुखार हो तो वो अपने लोकल डॉक्टर को दिखाए, उनको लगेगा तो कोरोना वायरस की जांच हर जगह नहीं होती है। भारत में 52 लैब्स हैं, उसमें से दिल्ली उत्तरी भारत में तीन लैब्स हैं, आरएमएल अस्पताल में, एम्स में और सेंटर फॉर डिजीज़ कंट्रोल की लैब है जहाँ पे इसकी जांच होती है। और किसी भी गलत न्यूज़ में मत जाइए, घबराइए नहीं और बेसिक चीज़ों का ध्यान रखिए। धन्यवाद।